आज हम देखने वाले हैं कि जो धन Demat Account रहता है, सो इसमें अगर आपने कुछ होल्डिंग किया था और अभी आपको उसमें जो भी आपका टारगेट रहेगा, प्रॉफिट होगा, अच्छा खासा हो रहा है और अभी आपको जो भी होल्डिंग रहेगा उसको सेल करना है, सो आप किस प्रकार से कर सकते हो। सो आज मैं आपको फुल लाइव प्रोसेस में जो भी धन Demat Account रहता है, इसमें जो भी हमारा होल्डिंग रहता है उसको सेल करके दिखाने वाला हूँ। सो चलिए फिर वीडियो को शुरू करते हैं। लॉग इन कर लोगे, सो होल्डिंग को देखने के लिए यहाँ पे आपको पोर्टफोलियो में आ जाना है। एंड जैसे आप पोर्टफोलियो में आओगे सो यहाँ पे आपको स्टॉक में जितना भी आपने स्टॉक को होल्ड करके रखा होगा सो पूरा यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा। सो इस पे आपको क्लिक कर देना है, प्रॉफिट वगैरह देखने को मिल जाएगा कितना प्रॉफिट हो रहा है। सो जो भी नायका का शेयर्स है मुझे इसको सेल करना है, सो इस पर आपको क्लिक करना है। एंड जैसे आप उस पर क्लिक करोगे तो यहाँ पे आपको बाय एंड सेल करने का ऑप्शन आ जाता है। सो हमें सेल करना है, सो हम सेल पे क्लिक करेंगे। एंड सेल पे क्लिक करने के बाद अभी यहाँ पे आपको इस टाइप से देखने को मिल जाता है। सो फिर से यहाँ पे आप चाहो तो इंस्टेंट पे क्लिक कर सकते हो और आप चाहो तो सेल पे भी क्लिक कर सकते हो। एंड जैसे आप इंस्टेंट पे क्लिक करोगे सो गाइस यहाँ पे आपको लेके आ जाएगा, क्योंकि जो भी हमारा Holding shares रहता है सो उसको हमें सी डी एस एल के साथ tpin से वेरीफाई करना पड़ता है, उसके बाद ही हम Holding shares को सेल कर सकते हैं। सो गाइस सबसे पहले तो आपको एक नया tpin बना लेना है। सो गाइस tpin बनाना बहुत ही सिंपल है, यहाँ पे आप देख सकते हो जनरेट न्यू tpin का ऑप्शन आ रहा है। सो इस पर आपको क्लिक कर देना है। एंड जैसे आप इस पर क्लिक करोगे सो आपके पास एक मैसेज आ जाएगा और उसी मैसेज में आपको tpin मिल जाएगा। सो इस पर आप क्लिक करोगे तो यहाँ पे देख सकते हो successfully sent request for T PIN generation, इस टाइप से आपको देखने को मिलेगा। सो गाइस यहाँ पे मुझे मैसेज भी आ गया और उसी मैसेज में मुझे यहाँ पे tpin भी मिल गया है। सो उसके बाद यहाँ पे आपको transfer to C D S L पे क्लिक कर देना है। एंड गाइस अभी यहाँ पे आपको जो भी tpin रहेगा सो इंटर कर देना है। एंड उसके बाद यहाँ पे आपको वेरीफाई पे क्लिक कर देना है। उसके बाद आपके मोबाइल नंबर पे एक ओ टी पी आएगा, ओ टी पी यहाँ पे आपको इंटर कर देना है। एंड इंटर करने के बाद यहाँ पे आपको वेरीफाई पे क्लिक कर देना है। यहाँ पे देख सकते हो जो भी हमारा tpin से सक्सेसफुली वेरीफाई हो गया सभी Holding shares, और अभी हम इनको सक्सेसफुली सेल कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे आपको अभी कुछ भी करना नहीं है और यहाँ पे आपको मार्केट ऑर्डर देखने को मिल जाएगा, यहाँ पे आपको क्वांटिटी देखने को मिलेगा। सो जितना भी शेयर्स आपको सेल करना है सो पूरा यहाँ पे आपको सेलेक्ट कर लेना है। एंड उसके बाद यहाँ पे आपको market limit and trigger, so आप चाहो तो यहाँ पे लिमिट लगा के भी सेल कर सकते हो और मार्केट पे सेल कर सकते हो। सो यहाँ पे मैं मार्केट रहने देता हूँ। एंड उसके बाद आपको यहाँ पे सेल एंड इंस्टेंट का ऑप्शन मिल जाता है। सो आप दोनों में से किसी पे भी क्लिक करके इसको आप सेल कर सकते हो। सो जैसे आप इंस्टेंट पे क्लिक करोगे सो जो भी हमारा सेल रहेगा, सॉरी जो भी हमारा Holding shares रहेगा सेल हो जाता है सक्सेसफुली। सो यहाँ पे देख सकते हो जो भी हमारा नायका का शेयर्स है ये सेल हो गया है सक्सेसफुल। और अभी अगर आप पोजीशन में आके देखोगे तो यहाँ पे आपको कुछ इस टाइप से देखने को मिलेगा। बट अगर आप पोर्टफोलियो में जाके देखोगे तो यहाँ पे आपको जीरो देखने को हो जाएगा। जो भी हमारा शेयर्स था देख सकते हो यहाँ पे अच्छा नहीं क्योंकि हमने उसको सेल कर दिया है। और बाकी गाइस अगर आप यहाँ पे मनी में आके जो भी Holding shares का वैल्यू था, अमाउंट था, तो यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा।
बाकी आप इस पर क्लिक करके और भी ज़्यादा डिटेल्स में देख सकते हो। एंड गाइस जब भी हम Holding shares को सेल करते हैं सो तब हमें 80% तो इंस्टेंट अमाउंट मिल जाता है, बाकी 20% मार्केट क्लोज होने के बाद या फिर नाइट में हमें मिल जाता है। सो गाइस आप इसी तरीके से जो भी ये Dhan App है सो यहाँ पे आप सक्सेसफुली जो भी आपका Holding shares रहेगा उसको आप सेल कर सकते हो बिना कोई प्रॉब्लम के। और गाइस अगर आपको अभी भी कुछ भी प्रॉब्लम आता है तो मुझसे आप कमेंट में पूछ सकते हो, मैं आपको रिप्लाई कर दूंगा। बाकी वीडियो देखने के लिए thank you so much.